ओ मेरे दिल का टेलीफोन करे जी हाँ जी रिंग रिंग रारा रिंग। दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता होगा, कोविड से पहले भाई साहब Ayushman Khurana का जो स्टारडम था, लिटरली गाइस क्या ज़बरदस्त तरीके की उनकी मूवियाँ आती थी, स्टोरी भी अलग होती थी, लोग कनेक्ट हो जाते थे और हर मूवी सौ करोड़ पार। चाहे आप लोग बधाई दो ले लो, ड्रीम गर्ल ले लो, बाला ले लो, शुभ मंगल सावधान ले लो, भाई कहीं ना कहीं दोस्तों कोविड के बाद भाई बॉलीवुड को नज़र लगी। अभी गाइस एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है। देखो अनाउंसमेंट बड़ा हुआ है, लेकिन जिस तरीके से हुआ है भाई साहब वो मुझे बहुत नायाब लगा, बहुत ज़्यादा नायाब लगा। क्या है रिपोर्ट जानेंगे, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें भाई साहब, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कोविड के बाद बॉलीवुड की मूवी लाइन से पिटी है। अगर मैं आपको एक आंकड़ा बताऊं कितनी मूवी फ्लॉप हुई है, डिजास्टर हुई है, तो भाई तीस थर्टी मूवी आठ महीने से ज़्यादा हो चुका है। थर्टी मूवी दोस्तों फ्लॉप डिजास्टर हुई है इस 2022 में। हालांकि कोविड के बाद भी Ayushman Khurana की दो मूवी फ्लॉप हुई है, आपको पता होगा। एक तो उनकी चंडीगढ़ करे आशिकी और एक अनेक। अनेक मूवी का टॉपिक अलग था, एक्टिंग अच्छी थी, लेकिन फिर भी इस सिनारियों में ऐसे वक्त में उनकी ये सीरियस वाली मूवी भी नहीं चली। तो दोस्तों भाई बॉलीवुड को सोचना पड़ेगा, Ayushman Khurana को सोचना पड़ेगा, यहाँ पे कहीं ना कहीं बड़े बड़े सुपरस्टार को सोचना पड़ेगा आखिर गलती कहाँ हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पे वही पुराना दिन लौटाएंगे Ayushman Khurana, यानी कि ड्रीम गर्ल लेके आ रहे हैं एक बार फिर से Dream Girl Part 2। और दोस्तों जिस तरीके से अनाउंसमेंट हुई है उसमें दो लड़के होते हैं, वो Ayushman Khurana को बोलते हैं कि यार नज़र लग गई भाई बॉलीवुड को, मूवी चल ही नहीं रही। और शुरुआत में दोस्तों कुछ ऑडियंस के कुछ वॉइस ओवर आते हैं जिसमें बोला जाता है कि बिल्कुल ही बेकार मूवी थी, कहानी कहाँ थी, disaster, huge flop, show cancel हो रहे हैं, बॉलीवुड की मतलब बॉलीवुड ख़त्म हो गया, इस तरीके से जैसे कि हमारे कमेंट आते हैं, हमारे कमेंट मतलब वीडियो के कमेंट के नीचे आते हैं कि बॉलीवुड फ्लॉप ये वो। तो यहाँ पे दोस्तों बाकायदा यहाँ पे ट्रोल हो रहे हैं खुद ही अपने आप। और दोस्तों जिस तरीके से यहाँ पे Ayushman Khurana बोलते हैं, अनाउंसमेंट करते हैं कि इस बार पूजा आएगी, पूजा कब आएगी? पूजा आएगी भाई साहब ईद में। जगह इस पूजा होगी ईद में, यानी कि 2023 के ईद में आएगी भाई साहब Dream Girl Part 2। अभी आप लोग बोलोगे कि भाई साहब यहाँ पे टाइगर से कौन पंगा लेगा? दोस्तों वो वाला ईद नहीं, यानी कि मीठी ईद नहीं, बल्कि बकरा ईद में दोस्तों आपको यानी कि उनतीस मेरे ख्याल से जून को ईद है, बकरा ईद, उस दिन आपको Ayushman Khurana. और यहाँ पे मैं आपको अगला जो नाम लेने वाला हूँ, शायद उसके बाद आपका जो ये एक्साइटमेंट बढ़ रहा है, मैं यहाँ पे एक नाम बताऊँगा तो शायद पूरा ही डाउन हो जाएगा। हालांकि खुद ही यहाँ पे चुटकी ले चुके हैं मेकर्स ने, यानी कि अनन्या पांडे होने वाली है इस मूवी में एज अ फीमेल आर्टिस्ट। जी हाँ guys, Ananya Pandey as a female artist इस मूवी में होने वाली है। अभी आप लोग भी सोच रहे होंगे कि यार बिल्कुल ही मूड ख़राब कर दिया Ayushman Khurana ने, कितना अच्छा यहाँ पे अनाउंसमेंट हुआ, पार्ट फर्स्ट कितना अच्छा था, नुसरत भरूचा को ही दोबारा ले लेते तो इनका क्या जाता, फिर वही नेपो किड को लेके आ गए। अनन्या पांडे झेली नहीं जाएगी, मूवी रिलीज से पहले ही फ्लॉप। अभी दोस्तों देखो जिस तरीके से इन्होंने तैयारी की है इस मूवी में, अनन्या पांडे के अलावा भी बहुत सारे आर्टिस्ट हैं, जैसे कि अन्नू कपूर, परेश रावल, अभिषेक बनर्जी, राजपाल यादव, मनोज जोशी, सीमा पहवा, मतलब एक लंबी लिस्ट है। विजय राज मेरे पर्सनल फेवरेट। तो गाइज ड्रीम गर्ल में आपको कॉमेडी का तड़का खतरनाक देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं अनन्या पांडे को जिस तरीके से लिया गया है वो डुबा भी सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे तंज भी कसा गया है, उनके दोस्त बोलते हैं कि भाई पूजा करने से काम नहीं चलेगा, हवन करवाना पड़ेगा पूरा। तो यहाँ पे गाइस अनन्या पांडे बोलते हैं कि हवन क्यों, हवन क्यों? तो आयुष्मान बोलते हैं कि भाई चंकी पांडे की बेटी है, इतना मजाक तो समझ ले। तो दोस्तों देखो भाई, हम लोगों को पता है कि बॉलीवुड क्यों डूब रहा है, बेकार स्टोरी ये लोग लेके आ रहे हैं, ना सर होता है ना पैर होता है, और इसके अलावा रीमेक बनाते हैं और नेपो किड, नेपो किड लेके आओ कोई बात नहीं, आलिया भट्ट लाओ भाई, लेकिन अनन्या पांडे जिनका टैलेंट आप लोगों को पता है क्या है, जीभ निकालना, उनको मूवी में लेते हैं तो कहीं ना कहीं मूवी 50% वही फ्लॉप हो जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे आपसे आपकी राय जानना चाहता हूँ, क्या ड्रीम गर्ल पार्ट टू में अनन्या की कोई ज़रूरत थी? और जो इस अनाउंसमेंट वाले में कह के लिया गया है मेकर्स द्वारा, तो क्या लोगों को थोड़ी सिंपैथी मिलेगी? मतलब लोग अनन्या पांडे को थोड़ी सिंपैथी देंगे? कमेंट बताओ। बाकी उनतीस जून जून को मेरे ख्याल से मूवी आ रही है, तो दोस्तों आपका क्या कुछ कहना है बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।